यशर्ष्वी प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र भाई मुगती जी अपने मनोभाव प्रकट करेंगे स्यावर राम चंद्र की जाए स्यावर राम चंद्र की जाए स्रद्धे मंच सभी संथ एवं रशिगण यहां उपस्तित और विश्व के कौने कौने में हम सब सखाज जुड़े हुए सभी राम भक्त आप सब को प्रणाम आप सब को राम राम आज हमारे राम आ गए है सदियों की प्रतिष्चा के बाद हमारे राम आ गए है सदियों का अभूत्पुर्व धैरिया अंगिनत बलिदान प्याग और तपस्या के बाद हमारे प्रभुराम आ गए है इस सुबगड़ी की आप सभी को समस्त देश वासियों को बहुत बहुत बधाई मैं अभी गर्भ गुरुह में इश्वरिय चेतना का साक्षी बनकर आपके सामने उपस्तित हुआ कितना कुछ कहने को है लेकिन कंठ अभुरुद है मेरा शरीर अभी बीस पंदित है चित अभी भी उस पल में लीन है हमारे राम लला अब टेंट में नहीं रहेंगे हमारे राम लला अब इस दिव्य मंदिर में रहेंगे मेरा पक्का विश्वास है अपार स्थ्रद्दा है कि जो गटित हुआ है इसकी अनुभूती देश के विश्व के कोने कोने में राम भक्तों को हो रही होगी ये ख्षान अलोगी घर ये पल पवित्रतम है ये माहोल ये वातावरन ये उर्जा ये घरी प्रभूस्री राम का हम सब पर अशिर्वाद है 22 जनवरी 2024 का ये सूरज एक अध्भूत आभा लेकर आया है 22 जनवरी 2024 ये कैलेंडर पर लिखी एक तारीख नहीं ये एक नए काल चक्र का उद्गम है राम मंदिर के भूमि पुजन के बाद से प्रती दीन पुरे देश में उमंग और उत्सा बढ़ता ही जा रहा था निर्मान कार्य देख देश वाचियों में हर दिन एक नया विश्वास पैदा हो रहा था आज हमें सदियों के उस धैर्य की धरोहर मिली है आज हमें स्री राम का मंदिर मिला है गुलामी की मानसिक्ता को तोड़ कर उठ खड़ा हो राष्ट अतीत के हर दौंस से होंसला लेता हुआ राष्ट ऐसे ही नव इतिहास का स्रजन करता है आज से हजार साल बाद भी लोग आज की इस तारिक की आज के इस पल की चर्चा करेंगे और यह कितनी बड़ी राम खुरुपा है और यह कितनी बाद नवाव공ण गलेगे और यह कितनी बाद